बस्तर में करीब 10 सालवाद देंगू के कहर से पूरे जिले में हाखार मचा हुआ है अब तक इस गंबीर बीमारी से 6 लोगों ने दम थोड़ दिया है वही पूरे जिले भर में करीब 1100 से ज़्यादा मरीज डेंगू से पीड़ित है और इन में कई लोगों की हालाद गंबीर बनी हुई है वही शेहर में रोजाना 50 से अधिक मरीज डेंगू से पॉजिटिव मिल रहे है ऐसे में मरीजों के उस सबसे ज़्यादा जरूद प्लेटलेश्ट की पड़ रही है और इसकी मांग इतनी बढ़ गई है कि लोगों को निजी पैथलोजी में दो-दो दिन तक का इंतिजार करना पड़ रहा है मामले को लेकर इस्तानी लोगों का कहना है कि प्लेटलेश्ट की कमी के वज़े से मरीज की तबियत और बिगड़ती जा रही है बलड डॉनेट करने वालों की कमी हो गई है यही वज़े है कि अब तक जिले में 6 लोगों की प्लेटलेश्ट कम होने से मौत हो चुकी है फिलास वास्त विवाग के अधिकारी डेंगू से पीड़ित मरीजों के लिए प्लेटलेश्ट की कोई वेकल्पिक विवस्ता करने की बात कह रहे हैं कि अब बस्तर में जिस आप से डेंगू का प्रपोब बढ़ रहा है वह बहुत ही खतरनाक हुप ले चुका है और सेहर में जिसको का से मरीज बढ़ने हैं तो खुन देने वाले कम होती जा रहे हैं और इसका बहुत से लोग गलत खायदा भी उठा रहे हैं मुझे लगता है कुछ लेव वाले भी आपदा का उसर बनाके जो चेकिंग का चार्ज होता था उसको भी बढ़ा दिये हैं और इसमें हमारे दोरा लगतार यह प्रयास किया जा रहा है कि हम लोग इसको पर नियंत्रन करें और इसका जो मुख्य कारण होता है वो होता है ट्रांस्मिशन और वो जो ट्रांस्मिटिंग जो वेक्टर से मॉस्क्यूटो रहते हैं मच्चर रहते हैं तो उनके उपर कंट लार्वा जहां पर पनपते हैं वैसी जगों पर हम लोग सोर्स इंटिपेकेशन करके